भाग्यों का साथ देता है जो कठिन परिस्थितियों का सामना करके भी अपने लक्ष के प्रतिध्रणड रहते हैं ये मत्सोचों की प्यार और लगाव एक ही चीज है दोनों एक दूसरे के दुश्मन है ये लगाव ही है जो प्यार को खत्म कर देता है कोई भी शिक्षक कभी साधा रंग नहीं होता प्रलय और निर्मा उसकी गोद में बलते हैं यदि आप प्रयास करने के बाद भी असफल हो जाए तो भी उस व्यक्ति से हर हाल में बहतर होंगे जिसको बिना किसी प्रयास के सफलता मिल गई हो डर को नजदीक ना आने दो अगर यह नजदीक आ जाए तो इस पर हमला करते है खुद का अपमान करा के चीने से तो अच्छा है मर जाना क्योंकि प्राणों को त्यागने से एक ही बार कश्ट होता है पर अपमानित होकर जिन्दा रहने से बार बार कश्ट होता है जब कोई सजा थोड़े माज़े के साथ दी चाती है, तब वह लोगों को नेकी करने के लिए निश्तावाने और पैसे और कहुशी कमाने के लिए प्रेरित करती है। जो लोगों पर कठोर से कठोर सजा को लागू करता है, वो लोगों की नजर में गिनोना बनता जाता है, जबकि नरम सजा लागू करता है, वह तुछ बनता है, लेकिन जो योग्य सजा को लागू करता है, वह संबानिय कहलाता है, सिहें से सीखो, जो भी करना जोरदार तरीके से करना और दिल लगा कर करना जिस प्रकार एक सूखे पेड़न को यदि आग लगा दी जाए तो वह पूरा जंगल जला देता है उसी प्रकार एक पापी पुत्र पुरे परिवार बरबाद कर देता है वह जो भलाई को लोगों के दिलों में सभी के लिए विकसित करता चला ज मानी से अपने लक्ष प्राप्ति के एक-एक कदम आगे परता चला जाता है भगवान मूर्तियों में नहीं है आपकी अनुभूति ही आपका इश्वर है और आपकी आक्मा ही आपका मंदिर है उदारता प्रेम दायक भाशा हिम्मत और अच्छा चरित्र कभी प्राप्त नह नहीं होते हैं जो गुजर गया उसकी चिंता नहीं करनी चाहिए नहीं भविश्य के बारे में चिंतिंत होना चाहिए समझदार लोग केवल वर्दमान में ही जीते हैं जो व्यक्ति शक्ति नहोने पर मन में हार नहीं मानता उसे संसार की कोई भी ताकत परास्त नहीं कर सकती असंभव शब्द का प्रयोग केवल कायर ही करते हैं बहादुर और गुद्धिमान व्यक्ति आपना मार्क स्वयम बनाते हैं एक समझदार आदमी को सारस की तरह होश से काम देना चाहिए और जगह, वक्त और अपनी योगिता को समझते हुए अपने कार्ये को सिद्ध करना चाहिए आग सिर में स्थापिक करने पर भी जलाती है अर्थाद दुष्ट व्यक्ति का कितना भी सम्मान करने वह सदा दूह की देता है दुसरों की गलतियों से सीखो, अपने ही अनुभव से सीखने को तुमारी आयू कम पई डिडियस जाएंगी इस बात को कभी व्यक्त मत होने दीजिये कि आपने क्या करने के लिए सोचा है बुद्धिमानी से इसे रहस्य बनाए रखिए और इस काम को करने के लिए द्रिड़ह रहिए हर एक दोस्ती के पीछे अपना खुद का स्वार्थ छिपा होता है स्वार्थ के बिना कभी कोई दोस्ती नहीं होती ये एक कटू सत्य है